हाई गार्स विल्कम बैक पनों से बेसिक एजोकेशन गाइज आज का ये वीडियो है हमारा मिलें बचिए एजिए जो इए बचिए चाहिं दीखने ही नाथ प्सक्राइव के लिए नंसर निटांगी को दिकनें बच्राइव होता निसल्टथी नाुट आपको टीक है अलिस्ट इसीन अडशांफटरिंग्ड प्रफोल्मक बिचिटमेंट इन नुसिंग निसेर्च शु C explain types of quantitative research design C explain in details about non random research design ठीक है question no.3 है जो कि यह short and short question है 25 marks के हैं और इसमें 5 questions दिये गहें 1, 2, 3, 4, 5 और each question 5 marks के हैं तो पहला यहां पर review of literature और जो B है यहां पर validity of research tool sorry C है B यहां पर कि probability sampling technique C था variety of research tool D है planning of data collection और E जो question है preparation of data for computer analysis ठीक है next question के तरफ बढ़ते हैं question no.4 है 10 marks का है और 2, 3, 5 ठीक है 2, 3, 5 यानि जो first 4 का A है 2 number का है B है 3 number का है और C है 5 marks के हैं तो 4 का A है defined data data क्या होता है B explain scope of statistics और C explain organization and presentation of data ठीक है next question is question no.6 और 9 marks का है और each question 3 marks के है sampling error क्या होता है A है sampling error क्या होता है B scatter diagram method क्या होते है और C है vital health statistics क्या होते हैं ठीक है तो देट देख सकते हैं तो अबने कि तरीके से इस तरीके से आपर पर पर पारे वह एक्जाम में आते हैं आज के लिए इतना ही ऐसी इन नर्सिंस के लिए वीडियो के लिए चला को subscribe कर लेंगा वीडियो चले कियों लिए जुरू कीजिए गारते हैं कि अगले वीडियो में